आज जो एक टॉपिक ले क्या हैं वो अल्मस्ट आप समझ सकते हैं कि अभी हम कोविट से बाहर आए हैं और एक नए वाइरस का खत्रा गुजरात में मंडरा रहा है काफी स्टेट्स भी हैं पहले ये मारास्ट्रा से शुरू हुआ था और अब इस बार जो है वो गुजरात के बहुत सारे सिम्टम आया थे और हमने डाइग्नोस किया था इस वज़े इसका नाम चांदीपुरा वाइरस पड़ा हुआ है ये एक आरेने वाइरस है और जो बच्चों को जाधा तर एफेक्ट करता है जो दो धाई साल से लगा के 15 साल तक के बच्चों को ये एफेक्ट हो जो 29 केसिस आलमॉस्ट आज की डेट के अगर मैं आपको बता हूँ तो 29 केस जो सस्पेक्टेड थे उसमें से 14 बच्चों की मोध हो चुकी है ये सस्पेक्टेड के अंदर तो प्रॉल्म इसका यह है कि जब आप सिम्टम शुरू होते हैं फटा-फट ही एग्रेसिव होना श वीद्वारों आप जेख सकते हैं यह संफलाइ हो जो सबस्क्रादा कॉमन है जो आएघ्रिका में वी इसी से फेलता है लेकिन इंडिया में इस लाइवा एक दूसरी पिक्चर जो आप मेरी अभी स्क्रीन तर जेख सकते हैं वह है मॉस्कीटो एडिज मॉस्कीटो एडिज म बच्चों को बाड़ी एक बहुत जादा रहेगा लूज मोशन सो सकते हैं जब बच्चों को खेंचा सकती रहेगा लूर्फ थो, इसको खंकि भर्यृ चेस्ट के का लिए च्छेDavid में सब्सक्त से बड़ी तकलिफ की बात है कि यह दो से तीन दिन मतलब 24, 36, 72 आर्ट के अंदर बच्चा जो है वो डाउन होने शुरू हो जाता है फाइगेड फीवर के कारण खेंच के कारण जिती ब्रेंट के पर इफेक करता है उसी कॉंशेसनेस लेवल इसक्ट हो सकती है अब आपका कु है वो बर्तन खाली करके रग दीजिए कुलर खाली करके रग दीजिए कुछ ओल टायर पड़े हुआ है कुछ ऐसी पुरानी चीजे जो आपके बाहर पड़ी देती है जिसमें बारिश का पानी कटा रहता है फ्रेश वटर वहां से एडीज ग्रो करते है औरो बगरा जैसी क के बच्चों नहीं करें है पहली चीज़ नहीं सकते हैं आब सपोर्ष हमने बचाव करा लेकिन फिर भी बच्चों को कहीं बाइट होगी बच्चे खेलने के स्कूल में गए कहीं से बाइट होगे बच्चों को और उनको सिंटम्स आने शुरू हो गए मैं अपर एडवाईज होंगा कि घर से इलाज करने से बहता है आप इमिजिएली बच्चों को डॉक्टर के पास ले जाएए और वहाँ जाके वो सिंटम्स आप देखेंगे पानी के अंदर इंवार्मेंट ilog बहार का खना ख़ते टाइफ्र इतना कॉमन कूशन बेसे के पानी के अदर सबसे ज़bok शुरू होगा जो हो चुका है अभी गुजरात के अंदर तो मैं चाहूंगा कि जादर ज्यादर लोगों के मैसेच महुँचे कि आप अपने बच्चों को घर पे ट्रीट करने से बहतर है, कि आप अपने पेडियाटरिशन के पास, बच्चों के डॉक्टर के पास लेके जाए, और उसकी फटाफट से ट्रीटमेंट करवाई दी जाए, अब पहले तो इसका डाग्नोसिस कैसे हो सकता है, डाग्नोसिस ब् हमारे की जरुवत पड़ेगी शायद देखने के लिए कि ब्रेंड में कितना involvement होगा रसकों बच्चों को कैंच होगर आती है तो हमारे की भी जरुवत पड़ सकती है बट आप अपना समय घर पे बरबाद नर करें और बच्चों को इमीजिटली बच्चों को डॉक्टर उनके पास ले के जाए और बच्चे को डाइग्नोस करवाए अब जो दुवीदा है कि डाइग्नोस होने के बावजूद भी क्योंकि बच्चों को अगर mild symptom है तो शायद घर पे treat करा जा सकता है लेकिन severe symptom है तो hospitalized करना पड़ेगा जिस सरह हमने COVID में देखा था हमारे पास कोई antiviral specific treatment चांदीपुरा virus के लिए हमारे पास available नहीं है तो supportive treatment ही रहे बच्चे को स्वास चरता है तो उसकी treatment खेच जाती है तो उसकी treatment रहेगी fever बहुत जादा था तो fever की treatment करेंगे अगर बच्चा खाना वगरा नहीं खाब तो उसको IV fluid दे सकते है मतलब की bottle चड़ा सकते है बड़ ये एक अच्छे pediatrician के under observation होना चाहिए आप घर पे इलाज करते रहेंगे दो या तीन दिन निकलेंगे तब तक बच्चे की तब और खराब होगी और शायद उसको तकलिफ हो सकती है इस message को emergency हमने record करके आपकी तरफ भेजने की कोशिश करिए क्योंकि 29 बच्चों में से 14 की death आज की दिन हो चुकी है आज जिस तरह में आपको ये deliver कर रहा हो lecture उसका समय जो है वो 17 तारिक 17.7.2024 अभी तक एक दो दिन के अंदर ये खबरे होनी शुरू होई थी और death rate बढ़ चुका है तो जो छोटे बच्चे हैं 2-15 साल के diarrhea है, cough है, high grade fever है, body ache है, headache है उनको seizure आते हैं, उनका mental status जो drowsiness बोलते हैं या unconsciousness ऐसा हो रहा है तो आप immediately doctor के पास please लेके जाएए, उसके reports करवाएए और proper treatment लीजिए और अपने बच्चों की proper सारवार से बच्चों की death जो है बिमारी है उससे आप बचा सकते हैं Thanks a lot for passionate listening आप इस तरह की हिंदी में वीडियो देखने के लिए हमें subscribe कर सकते हैं बन्यवाद